भाचपा के जिला पदादिकारियों मोर्चा के अध्यक्षवा महामंत्री जिला चुनौ प्रबंधन समिती पंचायक प्रतिनी दी सरकार में समायोजित कारिकरता सहकारिता प्रतिनी दी पूरू पदादिकारी एवं वरिस्ट कारिकरता चेयर्मेन वा सभा सद सहित जिला बैठक समिती की अलग-अलग सत्रों में बैठक का आयोजन एक कलब के सभागार में आयोजित किया गया। और प्रदेश सरकार की योजनाओ का लाब पाय लोगों से समपर करने को कहा। आपने तयारी करिये जैसे सभी अन्यदल कर रहे हैं लेकिन भार्तियंत्या पार्टी का संगठन मेरं अन्तर काम करते रहता है इसलिए कभी भी चुना हो उसके लिए तयार रहता है अब उसे सम्मंदित एक परिचात्मा के बैठक की परिचया धारी और कई विभीन जिनों में हम लों का दोरा चल रहा है उसी करम में आज गुरखपुर के ग्रामीन चेत्र के सभी कार्यकरता थे और विभीन मुद्धों पे चर्चा हुई कार्यकरता एकदम मन से जुड़ेवे हैं और जनता की भावना जो उनके मिलने के करम में जो जनकारी मिरी वो एक चिस पष्ट है उत्तर फ्रदेश की जनता जो है वो मन बनाई भी है कि पुनह योगी जी की सरकार को यहां स्थापित करना है मोधी और योगी की जो सरकार है वो एक नई अनुवती है पुरवांचल में खास करके और संपूर्ण उत्तर प्रदेश में तो परिणाम सरुक क्या हो रहा है कि जो आम आजमी है गरीब है जो समा करल्यान की योजनाओं उस पू सरफ आशा पर उस टिका वाथा कि हमको भी मिलेगा और आज एक के बाद एक के बाद एक के बाद अगर उसके नाम पर योजना लिखावा है तो लभारती वही है उसके अनुगति हो कर रा है यह पहली बार जो है एक भारत वर्ष में और उत् प्रदेश के यशस्वी मुखमंत्री जी की जो छवी एक साक्षात बिमांदार नेत्रित्व केंद्र में और उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री गोरखपुर के पुर्वानचल के सांसत काशी के और संपून विकास यहां से उक्तर प्रदेश का हो नेता द्वारा हो यह संपून भारत का काशी के सांसत द्वारा हो तो यह एक व्याक है रूप में यहां पर वहसूस हो रहा है तो प्रचन बहुमत से उत्तर प्रदेश में भारतियन्ता पार्टी के सरकार योगी जी के ने तुपर बनने जा रही है अब ग्राम पंचायतों में यह हमारे जो अधर्ष थे या और भी जो अन्य प्रकोष्टों के जो सदस्य थे तो सबका यह कहना था कि जो गरीब है जिसके लिए योजनाएं है उसको अपने संपूर्ण जिन्दगी में पहली बार यह अनुहुती हो रहा है कि जो योजना के आगे उसका नाम दिखावा था वह पूरी तरह से सर्फ उसी को मिल रहा है विचोरिया राज समाप्त हो गया तो यह एक किसी को छत नहीं था कुछ नहीं था ग्रामिन प्राहनमंत्री गामिन Оवार्स योजना में अब इतने घर बने हैं कि एक कलपना नहीं की जा सकती था इतने साड़े-4 साल पहले कि उत्तर प्रदेश में सह भी इतने रोड बने इतने हाइवेय मतलब 4-4 साल उसमें जबकि हमने दो साल कोविड लेके खोया है और कोविड की लडाई भी जो है वो अध्भुत लड़ी गई है आप ये समझे कि कितना दिखभरमित करने का विपक्ष ने परियाज किया है यहीं के जो सपा के मुखिया है खुलियाम कहे थे कि मैं मोधी वैक्सिन नहीं लोगा उत प्रियास करें कि जनता दिख ब्रहमित हो लखिमपूर कार्ण भी उसी उक्रम में एक उधारन है तो आप प्रेस के लोगों ने इस चीज को जागर करी दिया कि किस तरह से इसको प्रायोजन प्रायोजन चल रा था तो लेकिन आप जनता इसमें फंसने वाली नहीं है मन बना प्रिया से नहीं है एक संगठर का विखे है यह हम तो बूठो तक पहुचने का काम यह है हम पन्ना प्रमुख मने की जोड़ वोटर बूठ की जोड़ बूठर की जोड़ पूचने काम उसके संपूर्ण वोटरों के बीच में थोती सी संथ्या में भी हमारा कार्य करता जाएगा और जो विकास के कार्य हुए हैं उसकी चर्चा करेगा और उनको कंविंस करने का काम करेगा कि जो ऐसा है, जो की जानकारी लेना चाहते हैं दर्द योजनाय बहुत आरहम है, नोगो के एकभी कुछए कम जनकारी हो дополн애š досक्राही को जिख बहुत, जओ के योजनाय और भी बहुत. सफरे तो इसके माध्यम से हमार करेकरता जाते हैं और कि गधका संगतान अधारित पाटी हैं, जगा आपको भारती अंतर पार्टी का इकारेकरता दिखे लाए यही देख